हेलो मेरे प्यारे साथियों, जितने भी छात्र 2025 में बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं, उन सभी छात्रों के लिए ये पेपर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप बोर्ड एग्ज़ाम देने से पहले आप सभी को किस प्रकार से बोर्ड के एग्ज़ाम में प्रश्न आते हैं, आप सभी को पता चल जाएगा। देखिए, आपका ये 2024 में बोर्ड एग्ज़ाम में पूछा गया पेपर है, ठीक है। तो यहाँ पे हम हिंदी का आपको पेपर दिखाते हैं और प्रश्नों को हल करके भी साथ में आपको बताएंगे, जिससे आप देख लीजिए और ये जान सकते हैं कि आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में कैसा प्रश्न आता है, ठीक है। ये देखिए पेपर का जो सेट है एच जी है, ठीक है। अब देखिए जब आपके सामने इस प्रकार से बोर्ड के एग्ज़ाम में पेपर मिलेगा, ठीक है, तो यहाँ पे समय लिखा होता है। समय आपका तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलेगा और जो आपका पूर्णांक रहेगा टोटल सत्तर नंबर का पूर्णांक रहता है, यानी सत्तर नंबर का आपका पेपर होता है। यहाँ पे इसके नीचे नोट करके लिखा रहेगा कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया गया जाता है, यानी कि आप पंद्रह मिनट तक इस प्रश्न पत्र को पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से कुछ निर्देश है, पेपर हल करने से पहले आपको सामान्य जो निर्देश है उसे एक बार ध्यान से पढ़ लेना चाहिए। देखिए जो यहाँ पे निर्देश आपको बताने जा रहे हैं यही 2025 के पेपर में भी निर्देश लिखा मिलेगा, तो आप पहले से सभी निर्देश का मतलब समझ लीजिए, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम न हो। अब देखिए यहाँ पे क्या है, आपका पहला जो निर्देश है कि सभी प्रश्न करना आपके लिए अनिवार्य होता है। सेकेंड निर्देश है कि यह जो प्रश्न पत्र रहेगा आपका दो खंडों में, यानी खंड और खंड ब में विभाजित होता है, यानी दो खंड में बटा होता है। अब यहाँ पे देखिए खंड अ जो होता है उसमें बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे और प्रत्येक जो होता है एक नंबर का होता है। इसका जो उत्तर होता है आपको ओ एम आर सीट पर देना होगा, ठीक है। आपको बोर्ड के exam O M R sheet मिलेगा, उस ओ एम आर सीट पर इसका आंसर देना देना रहता है। आपको देखिए ओ एम आर सीट भरते समय नीला पेन या काला पेन का ही प्रयोग करना रहता है, इसके अलावा किसी दूसरे पेन का प्रयोग नहीं करना है। सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से काला चिन्हित करना है, यानी कि नीले पेन से उसे भर सकते हैं गोला को, या काले पेन से भर सकते हैं, इसके अलावा किसी दूसरे पेन का यूज मत कीजिएगा। देखिए अगला निर्देश क्या है, खंड अ जो होता है प्रत्येक प्रश्न का निर्देश पढ़कर केवल प्रदत्त ओ एम आर को ओ एम आर उत्तर पत्र पर ही उत्तर दें। ओ एम आर देखिए अब ओ एम आर भरते समय आपको क्या करना है, एक बार आप ओ एम आर सीट भर देंगे तो उस पर आपको क्या करना है, कि उसे काटना नहीं है, न इरेजर का प्रयोग न वाइटनर का प्रयोग आपको कदापि नहीं करना रहता है। यानी एक बार ओ एम आर सीट भर दिए तो उस पर आप इरेजर हुआ इरेजर हुआ, वाइटनर हुआ, इन सब का प्रयोग दोबारा नहीं करना रहता है। अगला है कि प्रश्न के अंक उसके सम्मुख अंकित है। अब देखिए यहाँ से खंड ब है, खंड ब में 50 अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, 20 नंबर का बहुविकल्पी प्रश्न हो गया और 50 नंबर का आपका लिखित दीर्घ उत्तरीय प्रश्न रहेगा, जिसे आपको उत्तर पुस्तिका पर लिखना होता है। खंड ब सभी प्रश्नों के उत्तर एक साथ ही करना रहता है आपको। यहाँ पे है कि प्रथम प्रथम प्र, प्र, प्रश्न से आरंभ कीजिए तथा अंतिम प्रश्न तक करते जाइए। जो प्रश्न ना आता उस पर समस्त नष्ट न करें, यानी समय आपको नष्ट नहीं करना है। तो इसके कुछ समान निर्देश थे जो आपको बताएं, इन सभी समान निर्देशों का आप एक बार जरूर ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। चलिए प्रश्न को हल करते हैं। देखिए ये खंड अ है, ये एक है मतलब रियल पेपर समझिए, फेक नहीं है फ्रेंड्स। आपके 2024 का जो बोर्ड का एग्जाम हुआ है उसमें ये सेट पूछा गया था, ठीक है। अब यहाँ से प्रारंभ होता है बहुविकल्पी प्रश्न। देखिए पहला प्रश्न है, आप प्रश्नों को देखिए और इन प्रश्नों को एक जगह जरूर लिख लीजिए। पहला है कि वैदेही वनवास के रचनाकार कौन है। आपके सामने देखिए ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के आंसर दीजिएगा कि वैदेही वनवास के रचनाकार मैथिली शरण गुप्त, महादेवी वर्मा या अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं या सियाराम शरण गुप्त जी हैं। तो वह वैदेही वनवास जो है इसके जो रचनाकार है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दूसरा नंबर का देखिए, प्रयोगवाद के कवि हैं, यानी प्रयोगवाद है उसके कवि कौन है प्रयोगवाद के। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला हो जाएगा, अज्ञेय हो जाएगा, ठीक है। इन प्रश्नों को एक जगह जरूर लिख लीजिए, एक कॉपी बना लीजिए, उस कॉपी पे इन प्रश्नों को आप जरूर लिखिएगा। तीसरा देखिए, भाव विलास के रचनाकार कौन है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिया है देव होंगे, बिहारी, चिंतामणि या मतिरा। तो भाव विलास के जो रचनाकार हैं वह देव जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा आपका। अगला प्रश्न देखिए, छत्रसाल दशक किनकी रचना है। ठीक है, देखिए छत्रसाल जो दशक है इसके रचनाकार कौन है, पद्माकर जी या बिहारी, भूषण या मतिरा। तो देखिए यहाँ पे छत्रसाल दशक के जो रचनाकार है भूषण जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। अगला देखिए, कला और बूढ़ा चांद के रचनाकार कौन है, यानी कला और बूढ़ा चांद के रचनाकार कौन है। ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद जी है, गिरिजा कुमार माथुर है, सुभद्रा कुमारी चौहान है, सुमित्रानंद पंत जी हैं। तो कला और बूढ़ा चांद जो है ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये है सुमित्रा नंदन पंत द्वारा। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। अगला देखिए छठा नंबर का क्या है आपका कि नीर का निर्माण फिर किस विधा की रचना है। ऑप्शन है जीवनी है ये कि आत्मकथा है, रेखा चित्र है या एकांकी है। ठीक है, तो नीर का निर्माण फिर किस विधा की रचना है, तो ये आपका एक आत्मकथा है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। अगला प्रश्न देखिए आप, सातवां नंबर का कि निम्नलिखित में से शुक्ल युग के लेखक को आपको बताना है कि शुक्ल युग के लेखक कौन है। मोहन राकेश है, अमृत राय है, श्याम सुंदर दास जी है या कमलेश्वर हैं। तो देखिए यहाँ पे शुक्ल युग के लेखक के बारे में बताना है, तो शुक्ल युग के लेखक जो है श्याम सुंदर दास जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, आठवां नंबर का देखिए यहाँ पे कि निम्नांकित, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के आंसर दीजिएगा। शशांक के रचनाकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, या आकाशदीप कहानी के लेखक राम कुमार वर्मा है, या भारतेंदु हरिश्चंद्र आलोचना सत्ता साहित्य के जनक माने जाते हैं, या क्या भूलूं क्या याद करूं निबंध के लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आपका सही जवाब इसका हो जाएगा। देखिए यहाँ पे सही पूछा है तो सही होगा सी वाला कि भारतेंदु हरिश्चंद्र आलोचना आलोचना साहित्य के जनक माने जाते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला आप ऑप्शन को सही कर लीजिएगा। अगला देखिए नौ नंबर का, परीक्षा गुरु किस विधा की रचना है? यानी आत्मकथा यह है, या एकांकी है, या उपन्यास है, या रेखा चित्र है। तो परीक्षा गुरु जो है किस विधा की रचना है? तो ये एक उपन्यास है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा। अगला देखिए, बाण भट्ट की आत्मकथा के रचनाकार कौन है? यानी बाण भट्ट की आत्मकथा इसके रचनाकार कौन है? ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद जी हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, रा रांगेय राघव हैं, या धर्मवीर भारती हैं। ठीक है, तो बाण भट्ट की जो आत्मकथा है इसके रचनाकार हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए, रस कितने, रस के कितने अंग हैं? यानी रस के अंग पूछा है, तो ऑप्शन है पाँच होता है, चार होता है, तीन या इनमें से कोई नहीं। तो रस के कितने अंग है? तो रस के टोटल चार अंग है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा। अगला नंबर देखिए, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो पंक्ति में कौन सा अलंकार है? यहाँ पे अलंकार पूछा है, जैसे आपका ऑप्शन है उपमा अलंकार होगा, रूपक होगा, उत्प्रेक्षा होगा या यमक अलंकार होगा। तो यहाँ देखिए पायो जी मैंने राम रतन धन पायो में जो आपका अलंकार है रूपक अलंकार है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका? बी ऑप्शन होगा। देखिए जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप लिख लीजिए। 2025 के बोर्ड के एग्जाम में देखेंगे आपको मैक्सिमम सवाल इन्हीं पेपरों में से मिलेगा। ठीक है, तेरह नंबर देखिए, सोरठा के पहले चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो देखिए सोरठा जो होता है उसके पहले चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो टोटल तेरह मात्राएं होती हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा।
अब देखिए चौदह नंबर का सवाल, निर्देश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? मतलब उपसर्ग बताना है कि निर्देश शब्द जो निर्देश शब्द जो उपसर्ग का मतलब होता है, जो शब्द दिया होता है उसके प्रारंभ में, स्टार्टिंग में कौन सा शब्द अन्य जुड़ा होता है। तो यहाँ पे आपका देखिए निर्धन दय हो जाएगा, तो क्या होगा इसमें उपसर्ग क्या है आपका, तो निर है। तो देखिए आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए नंबर छोड़ी का मंत्र नहीं है, तो यहाँ से ऑप्शन में देखें तो क्या होगा, सी होगा, निर। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए नील गाय में कौन सा समास है? यहाँ पे पूछा है नील गाय में कौन सा समास है, तो देखिए यहाँ पे आपका ऑप्शन दिया कर्मधारय है, द्वंद्व है, द्विगु है या बहुब्रीहि है। तो नील गाय में आपका जो है समास ये कर्मधारय समास है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। अगला देखिए सोलह नंबर का, खेत का तत्सम रूप है। आपको खेत का तत्सम, तत्सम मतलब होता है आपको शुद्ध रूप बताना है। तो देखिए भूमि होगा, जमीन होगा, क्षेत्र होगा या पृथ्वी होगा। तो खेत का तत्सम रूप जो होता है आपका क्षेत्र होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। अगला देखिए युष्मद शब्द का पंचमी विभक्ति बहुवचन का रूप होता है, यानी युष्मद शब्द जो है उसका पंचमी विभक्ति और बहुवचन रूप बताना है। तो ऑप्शन देखिए युष्मा कम होगा, युष्मासु होगा, युष्मत होगा या त्वत होता होगा। तो यहाँ पे युष्मद शब्द का पंचमी विभक्ति बहुवचन रूप जो होता है युष्मत होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही हो जाएगा। अट्ठारह नंबर देखिए, भाववाच्य में किसकी प्रधानता होती है, यानी भाववाच्य जो है उसमें प्रधानता पूछा है किसकी प्रधानता होती है। तो ऑप्शन है कर्ता की प्रधानता, कर्म की प्रधानता, क्रिया की प्रधानता होती है या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो जो देखिए यहाँ पे भाववाच्य में किसकी प्रधानता होती है, तो भाववाच्य में जो होता है आपकी क्रिया की प्रधानता होती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए, वाक्य के कितने तत्व होते हैं, आपको बताना है कि जो वाक्य होता है उसके कितने तत्व होते हैं। तो वाक्य के दो तत्व होते हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, अविकारी पद को अन्य किस नाम से जाना जाता है। जो अविकारी पद है उसे किस किस अन्य नाम से जाना जाता है। ऑप्शन अपव्यय पद, अव्यय पद या व्यय पद। तो इसका सही जवाब हो जाएगा अव्यय पद। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तक बीस बहुविकल्पी प्रश्न आपके कंप्लीट होते हैं। चलिए अब खंड ब के आपको प्रश्न दिखाते हैं। इन प्रश्नों को आप जरूर साथ में तैयार कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ से प्रारंभ होता है खंड ब, जहाँ से आपके बोर्ड के एग्जाम में टोटल पचास नंबर का प्रश्न पूछा गया था। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्न आपको उत्तर देना होता है। प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का होता है, टोटल छः नंबर का यह प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है।
ये आपके सामने गद्यांश दिया गया है, कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, ठीक है। यह केवल नीति और सद्वृत्ति का ही विनाश नहीं करता, बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बाहु के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। अब देखिए ये आपके गद्यांश होते हैं, इस गद्यांश को पढ़ के इससे संबंधित आपसे तीन प्रश्न पूछा गया है। पहला है कि इसका गद्यांश का आपको क्या करना है, सारांश लिखना है। पहले इस गद्यांश जो दिया इसका सारांश है क्या, साथ में रेखांकित अंश की आपको यहाँ पे देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक रेखांकित किया गया, इसका अपने शब्दों में व्याख्या करना रहता है। फिर यहाँ पे पूछा है कि सुदृढ़ बाहु का अर्थ क्या है, यानी सुदृढ़ का अर्थ आपको बताना रहता है कि सुदृढ़ का अर्थ क्या होता है। तो इस प्रकार से इससे संबंधित आपके छः नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप गद्यांश से संबंधित प्रश्न जो होते हैं उसको जरूर आप तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए आपसे किस प्रकार से पूछा गया है। देखिए आपको सिर्फ यहाँ पे प्रश्न बता रहे हैं, दिखा रहे हैं, जिससे आप अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। और इसके बाद जब आप हिंदी का पेपर लाएंगे तो उसमें आपका संपूर्ण सोल्यूशन साथ में कराते रहेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए आपको ऊपर एक गद्यांश दिया था, एक नीचे गद्यांश था, अथवा देता है, तो इन दोनों में से किसी एक प्रश्न का ही आंसर देना होता है। यहाँ पे इसका आप पढ़ लीजिए, देखिए पूरा गद्यांश दिया, इससे संबंधित देखिए किस प्रकार से आपका प्रश्न पूछा जाएगा। गद्यांश में गद्यांश के पाठ का शीर्षक आपको बताना है कि इसका शीर्षक यानी पाठ का नाम क्या है और लेखक आपको बताना है, ठीक है, कि किसने इस लिखा है। फिर जो रेखांकित अंश है उसको क्या करना रहता है, व्याख्या करना रहता है, अपने शब्दों में उसका व्याख्या कीजिए। और अगला प्रश्न है, ईर्ष्या से बचने के लिए लेखक किस आदत को छोड़ने की सलाह देता है। ये जितने भी प्रश्न बताएं इन प्रश्नों को आप ध्यान से देख लीजिए और अपने हिंदी की तैयारी इसी के आधार पर अपना करते रहिए। देखिए अगला प्रश्न आपसे किस प्रकार से पूछता है, निम्नलिखित पद्यांश। अब पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्न आपसे पूछे गए हैं। देखिए ये भी आपका टोटल कितने नंबर का रहता है, छः नंबर का रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको यहाँ से लेके यहाँ तक पद्यांश दिया रहता है, इस पद्यांश को पढ़ना रहता है। पद्यांश को पढ़ने के बाद आप पद्यांश देख लीजिए, इस पद्यांश को जरूर तैयार कर लीजिएगा। और इससे संबंधित आपसे तीन प्रश्न पूछेगा। तो देखिए तीन प्रश्न कौन कौन सा पूछेगा आपसे, तो पहला है कि पद्यांश का संदर्भ लिखना रहता है, अपने शब्दों में संदर्भ लिखना रहता है। आपको संदर्भ लिखने का तरीका आपको बताएंगे, लेकिन आज आप सिर्फ पेपर को देख लीजिए कि किस प्रकार से पेपर 2024 के बोर्ड के एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो आप पेपर को जरूर देख लीजिए। रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे किया जाता है ये भी आपको सिखाएंगे। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे पूछा गया पद्यांश में ऐसी मनोहर मूर्ति ए किसके लिए प्रयुक्त है तथा इनमें इसमें से कौन सा अलंकार प्रयोग किया गया है। इस प्रकार से आपके पेपर में प्रश्न पूछा जाएगा। फिर इसके नीचे देखिए आपका अथवा में भी सवाल दिया रहता है, चाहे ऊपर वाला प्रश्न का आंसर दीजिएगा, चाहे जो नीचे प्रश्न पूछा गया उसका आंसर दीजिएगा।
चढ़ चेतक पर तलवार उठा, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको क्या करना है, पूरे इस गद्यांश पद्यांश को पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, इससे संबंधित आपके जो प्रश्न पूछे जाते हैं, देखिए कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें पद्यांश पर कवि का नाम और शीर्षक का नाम पूछता है, साथ में इससे संबंधित किस प्रकार के प्रश्न पूछते हैं। देखिए अगला प्रश्न इससे संबंधित पूछेगा कि रेखांकित जो अंश होता है उसकी व्याख्या करना रहता है, साथ में उपर्युक्त पद्यांश में किस योद्धा का वर्णन किया गया, आपको इसका आंसर देना रहता है। टोटल छः नंबर का प्रश्न होता है। तो आपसे पद्यांश से दो प्रश्न पूछता है, दो में से केवल एक ही प्रश्न का आंसर देना होता है, ठीक है। अब देखिए अगला तीसरा नंबर का जो सवाल है, तीसरा नंबर का बोर्ड के एग्जाम में किस प्रकार से सवाल पूछे जाते हैं। निम्नलिखित संस्कृति गद्य अवतरणों में से किसी एक अवतरण का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना रहता है। यह टोटल पाँच नंबर का प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है। आपको क्या करना रहता है, संदर्भ इसका लिखना रहेगा, संदर्भ के साथ में इसका हिंदी में आपको अनुवाद करना रहता है। अब देखिए आपके सामने ये आपका गद्य है, संस्कृत का गद्य, इसको पढ़ना रहता है। पढ़ने के बाद इसका क्या करेंगे आप, संदर्भ लिखेंगे। संदर्भ लिखने का तरीका आपको बताएंगे फ्रेंड्स। तो देखिए पहले यहाँ पे पेपर को आपको केवल दिखा रहे हैं, जिससे आप पेपर को देख कर अनुमान लगा सकते हैं कि बोर्ड के एग्जाम में किस प्रकार के प्रश्न आते हैं। यहाँ पे हिंदी में इसका अनुवाद करेंगे अपने शब्दों में, तो इसको यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा और इसका अपने हिंदी में अनुवाद कर लीजिएगा। अथवा में दिया है, यही अथवा का मतलब होता है चाहे इस वाले प्रश्न का आंसर आप दीजिएगा चाहे इसका दीजिए, दो में से एक ही का आंसर देना होता है। यहाँ पे भी आपको देखिए यहाँ पे गद्य दिया है, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद इसका क्या करेंगे आप, हिंदी में अनुवाद संदर्भ, पहले नंबर संदर्भ लिखना है। क्या लिखेंगे, पहले नंबर पर संदर्भ लिखेंगे। संदर्भ किस तरह लिखा जाता है आपको सिखाएंगे। फिर इसके बाद हिंदी में अपने अनुवाद करना रहता है। इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है। इसी प्रकार चौथा नंबर का रहता है कि दिए गए संस्कृत पद्यांश, अब यहाँ पे पद्यांश पूछेगा, यह भी आपका पाँच नंबर का प्रश्न रहता है। यहाँ पे आपका पद्यांश इस प्रकार से देगा, देने के बाद इससे भी आपको क्या करना रहता है, संदर्भ लिखना रहता है और इसका हिंदी में अनुवाद करना रहता है। यहाँ पे पद्यांश को देख लीजिए कि कौन सा पद्यांश पूछा गया है, ठीक है। देखिए फिर अथवा में दिया रहता है, ये एक पद्यांश यहाँ तक यहाँ यहाँ तक दिया रहता है, इसका भी क्या करना रहता है, संदर्भ लिखिए या हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो आपको पद्यांश से संबंधित दो प्रश्न पूछता है, उसमें से एक ही प्रश्न का आंसर आपको उत्तर पुस्तिका पे देना रहता है, ठीक है। अब देखिए पांचवा नंबर का है कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर दिए गए प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का ही उत्तर आपको देना रहता है। तो यहाँ पे आपके कितने बहुत खंड काव्य, कम से सात आठ खंड काव्य दिया रहता है। देख लीजिए पूरा खंड काव्य है, ये क है, ख है, ग है, घ है। तो आपको पूरे क्या नाम है खंड को नहीं करना रहता है। आपके जिस जिला में जो खंडकाव्य आपके स्कूल में पढ़ाया जाता है वही खंडकाव्य का आपको आंसर देना रहता है। ये टोटल तीन नंबर का प्रश्न रहता है। देखिए जितने भी गाजीपुर के छात्र होंगे उन सबको केवल मुक्ति दूत का ही आंसर देना रहता है। इन दोनों प्रश्नों में से ही एक का ही आंसर, इसमें से पहले का दीजिए दूसरे का, इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर आपको देना रहता है। ये टोटल तीन नंबर का प्रश्न रहता है, ठीक है। तो गाजीपुर के जितने भी छात्र होंगे वो केवल मुक्ति दूत हल करते हैं। इसके अलावा जिस जिला में जो पढ़ाया जाता है, ज्योतिबा जवाहर या ज्योतिबा जवाहर खंडकाव्य, तो जिस जिला में जो पढ़ाया जाता है उस जिला के छात्र वही खंडकाव्य करते हैं। तो सभी खंडकाव्य को आप देख सकते हैं, ये देख लीजिए कितने खंडकाव्य पूछा जाता है। सभी खंडकाव्य को आपका आंसर बोर्ड के एग्जाम में नहीं देना रहता है। देख लीजिए ये भी खंडकाव्य का है, ये भी है, ये भी है, इसके अलावा देखिए ये भी है। इतने खंडकाव्य होते हैं, सभी खंडकाव्य में से केवल एक खंडकाव्य का ही आंसर आपको देना रहता है। तो जिस जिला में जो पढ़ाया जाता है आप स्कूल में देख लीजिएगा कौन सा खंडकाव्य पढ़ाया जाता है, उसी खंडकाव्य का आंसर आप बोर्ड के एग्जाम में दीजिएगा। अगला देखिए छठा नंबर का सवाल किस प्रकार से आता है। दिए गए लेखकों में से किसी एक लेखक का आपको जीवन परिचय लिखना रहता है, उनकी कुछ रचनाएं लिखना रहता है। ये टोटल आपका कितने नंबर का रहता है, टोटल आपका पाँच नंबर का ये प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। अब देखिए आप बोर्ड के एग्जाम में तीन लेखक का नाम देगा, इन तीन लेखकों में से किसी एक लेखक का ही आपको बोर्ड के एग्जाम में उनका जीवन परिचय लिखना रहता है, उनकी कुछ कुछ रचनाएं लिखना रहता है। जैसे जयप्रकाश भारती, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी का या जयशंकर प्रसाद का। तो इन तीनों में से किसी एक का ही बोर्ड के एग्जाम में आपको जीवन परिचय लिखना है। तीनों का मत लिखिएगा, किसी एक का ही लिखना रहता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे किस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है। निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय, उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख करना रहता है। यह भी पाँच नंबर का रहता है। देखिए इसके पहले लेखक का नाम था, अब कवि का, इन दोनों का जीवन परिचय लिखना रहता है। देखिए अब कवि में भी आपको तीन कवियों का नाम देगा, उन तीनों कवियों में से केवल एक कवि का जीवन परिचय आपके बोर्ड के एग्जाम में लिखना है, जिसका आपको याद होगा उसी का केवल लिखना है। जैसे देखिए सूरदास, मैथिली शरण गुप्त या माखनलाल चतुर्वेदी, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय लिखना है और उसमें से क्या करना है, उनकी प्रमुख रचना का नाम भी लिखना होता है साथ में, ठीक है। समझ में आ गया होगा। अब चलिए देखिए अगला नंबर का जो प्रश्न कैसे किस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में पूछा गया है और 2025 के बोर्ड के एग्जाम में किस प्रकार का प्रश्न आने वाला है। यहाँ देखिए सातवां नंबर का कह रहे हैं कि अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक जो इस प्रश्न पत्र पे न आया हो उसका लिखना रहता है। यानी कि जो आपको एक श्लोक याद होगा उस श्लोक को आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहता है। ये दो नंबर का आपके पेपर में आता है। अगला देखिए आठवां नंबर का, कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में देना रहता है। देखिए, आपके संस्कृत से संबंधित चार प्रश्न पूछा जाता है, आपको चारों का उत्तर नहीं लिखना रहता है, इसमें से किसी दो का ही उत्तर आपके बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहता है। देखिए, इसके लिए दो नंबर आपको मिलता है। जैसे देखिए, यहाँ पे चार प्रश्न संस्कृत के पूछे गए हैं, इन चारों में से जिसका आंसर आपको पता होगा इसमें से केवल दो का ही आंसर दीजिएगा। जैसे मान लीजिए पहले का आंसर पता है तो लिखिएगा। अब इसके बाद यदि आपको तीसरे का आ रहा है तो तीसरा का लिख दीजिए, यानी कि इन दोनों में से किसी, इन चारों में से किसी दो का ही आंसर आपको संस्कृत में बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहता है। ठीक है, अब देखिए आपसे प्रश्न किस प्रकार से पूछता है। यहाँ पे देखिए नौ नंबर का, यहाँ पे देखिए निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना रहता है। तो निबंध भी आपको चार टॉपिक दिया जाता है, इन चारों में से किसी एक का ही आपको निबंध लिखना है। ये टोटल सात नंबर का प्रश्न रहता है। देखिए आपके सामने है कि विज्ञान वरदान अभिशाप, इसमें या इस पे लिख सकते हैं, नारी सशक्तिकरण इस पे लिख सकते हैं, स्वच्छ भारत अभियान पर आप लिख सकते हैं, या छात्र अनुशासन पे। यानी इन चारों जो दिया है टॉपिक, इन चारों में से किसी एक पर ही निबंध आपके बोर्ड के एग्जाम में लिखना है। समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगला प्रश्न आपसे किस प्रकार से पूछा गया है और आपके बोर्ड के एग्जाम में किस प्रकार के प्रश्न आने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए दसवां नंबर का, अपने जन्मदिन पर मित्र द्वारा भेजे गए उपहार के लिए मित्र को धन्यवाद पत्र लिखना होता है। चार नंबर का, यानी अपने मित्र को एक पत्र लिखना है या अथवा में, या अथवा में देखिए राज्य परिवहन निगम के मुख्य प्रबंधक को बस चालक के अप्रशंसनीय व्यवहार का उल्लेख करते हुए शिकायत पत्र लिखना है। तो इन दोनों, चाहे इसका आंसर दीजिएगा चाहे इसका, दोनों में से किसी एक का ही उत्तर आपको बोर्ड के एग्जाम में देना होता है। तो आप पत्र लिखने का तरीका आपको सिखाएंगे। ठीक है, तो आप पत्र कैसे लिखेंगे, किस प्रकार से आपको हिंदी का संपूर्ण हल करना रहता है, आपको बताने वाले हैं। ठीक है, आपको वायरल प्रश्न भी बोर्ड के एग्जाम के लिए बताने वाले हैं। तो आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी वीडियो हम अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।